फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I hope you can fine. आज की वीडियो में बात करेंगे Cheque Bounce के केस के बारे में। हालांकि Cheque Bounce के ऊपर ऑलरेडी काफ़ी सारी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं, लेकिन आज की वीडियो में स्पेसिफिकली बात करने वाला हूं किन किन कारणों से अगर Cheque Bounce हो तो हम, हम केस फाइल कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, जो हमारा सेक्शन 138 Negotiable Instrument Act है, अगर हम उसकी बात करें तो उसमें बेसिकली दो कारण बताए गए हैं। पहला कारण है इनसफिशिएंट फंड्स और दूसरा है एक्सीड अरेंजमेंट्स, यानी कि खाते में बैलेंस नहीं है उसकी वजह से अगर Cheque Bounce हुआ तब हम केस फाइल कर सकते हैं। लेकिन स्टॉप पेमेंट्स, अकाउंट क्लोज और साइन मिसमैच के केस में हमारा सेक्शन 138 बिल्कुल साइलेंट है, यानी कि सेक्शन 138 में कहीं पर भी अगर कोई व्यक्ति पेमेंट रुकवा देता है या फिर कोई व्यक्ति चेक काटने के बाद अकाउंट बंद करवा देता है या फिर साइन उसके मिसमैच हो जाते हैं, इस केस में सेक्शन 138 में कोई भी बात नहीं करी गई। तो जानेंगे क्या स्टॉप पेमेंट, अकाउंट क्लोज और मिसमैच, साइन मिसमैच, ये सारे सेक्शन 138 में आते हैं या नहीं आते। कुछ इंपॉर्टेंट सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट का रेफरेंस देंगे आज की वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब नहीं करा, प्लीज़ कर दें, बेल आइकन दबा दें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी से। सबसे पहले दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सेक्शन 138 में तीन रीज़न नहीं बताए गए, सिर्फ इनसफिशिएंट फंड्स बताया गया है, बाकी के स्टॉप पेमेंट, अकाउंट क्लोज और साइन मिसमैच नहीं बताया गया। तो इस केस में क्या ये सारे जो हैं, ये सारे सेक्शन 138 में आएंगे, क्या हम इनके ऊपर केस फाइल कर सकते हैं अगर इन कारणों की वजह से हमारा, इन कारणों की वजह से अगर Cheque Bounce हो जाता है? तो दोस्तों, Cheque Bounce के केस में बेसिकली होता क्या है कि अगर किसी का चेक डिसऑनर हुआ तो उसके एक महीने के अंदर अंदर आपको लीगल नोटिस इशू करना होता है, और लीगल नोटिस इशू करने के बाद अगर उसकी पेमेंट जो होती है 15 दिन में, अगर नोटिस जो है वो पे, जो व्यक्ति है पेमेंट नहीं करता नोटिस इशू होने के बाद 15 दिन में, तब आप एक महीने के पास आपके पास राइट होता है कि आप कंप्लेंट फाइल कर सकते हो। सो दोस्तों, ये तीन कारण जो हैं, इनमें से तीनों के तीनों सेक्शन 138 के स्कोप में आते हैं, लेकिन सेक्शन 138 में मेंशन नहीं है। कुछ सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है जो कि इन सभी कारणों को जो है अपने साथ सेक्शन 138 के साथ जोड़ती हैं। सो वो कौन-कौन सी ऐसी जजमेंट है आगे बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे अकाउंट क्लोज की, यानी कि अगर अकाउंट क्लोज करवा दिया जाता है चेक काटने के बाद, तो कौन सी ऐसी जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की जो कि सेक्शन 138 के स्कोप में इसको लाती है। EPC Michael limited versus Magma leasing company limited, ये 2000 का केस है। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेक्शन जो चेक काटने के बाद अकाउंट क्लोज करवा दिया जाता है तो वो भी सेक्शन 138 के स्कोप में आता है। अगर आपका भी कुछ ऐसा रीज़न है, आपका कोर्ट में केस चल रहा है और आपके केस में भी ये सवाल उठ रहा है कि अकाउंट क्लोज करवाना सेक्शन 138 के स्कोप में नहीं आता, तो आप इस जजमेंट को जो है अपने केस के साथ रेफर कर सकते हो। NEPC Michael limited versus Magma leasing limited company sorry limited 2000 का केस है सुप्रीम कोर्ट। बात करते हैं स्टॉप पेमेंट्स की, यानी कि अगर चेक काटने के बाद कोई व्यक्ति बैंक को बोलकर पेमेंट को रुकवा देता है तो क्या ये सेक्शन 138 के स्कोप में आएगा? देखिए दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट में Modi cement limited versus Sushil Kumar Nandi की जो जजमेंट है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर हम स्टॉप पेमेंट को सेक्शन 138 के स्कोप से अलग कर देंगे तो बेईमानी और बढ़ेगी और सारे लोग जो हैं ऐसा ही करने लग जाएंगे कि चेक काट के फिर पेमेंट जो है वो रुकवा देंगे बैंक को बोलकर। और सेक्शन 138 का स्कोप ये है कि जितने भी चेक काट के बेईमान करते हैं उन सभी को रोका जा सके, लेकिन अगर हम स्टॉप पेमेंट्स को इसमें नहीं ऐड करेंगे तो बेईमानी और बढ़ेगी। सो, इसको देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने स्टॉप पेमेंट्स को भी जो है सेक्शन 138 के स्कोप में ऐड कर दिया। बात करते हैं सबसे ज़्यादा विवादित कारण साइन मिसमैच और साइन इनकम्प्लीट के बारे में। सो, दोस्तों, इसको देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने 2002 में एक जजमेंट दी विनोद तन्ना वर्सेस जहीर सदीकी के केस में। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेक्शन 138 के स्कोप में साइन मिसमैच और साइन इनकम्प्लीट नहीं आता। अगर कोई व्यक्ति का जो चेक है वो डिसऑनर होता है, बाउंस होता है साइन मिसमैच साइन इनकम्प्लीट की वजह से, वो व्यक्ति सेक्शन 138 के केस उसके ऊपर नहीं करा जा सकता। सो, दोस्तों, इसको देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने 2012 में अपनी एक और नई जजमेंट में पिछली जजमेंट को थोड़ा सा चेंज करा। Lakshmi versus state of Gujarat के केस में 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेक्शन 138 के स्कोप में ये दोनों चीज़ें भी आती हैं, साइन मिसमैच और साइन इनकम्प्लीट। अब अगर कोई व्यक्ति का केस जो है साइन मिसमैच साइन इनकम्प्लीट की वजह से Cheque Bounce होता है तो वो व्यक्ति केस कर सकता है सेक्शन 138 में। सो, दोस्तों, सेक्शन 138 का बेसिकली जो मेन मोटिव ये था कि जितने भी चेक से कोई अगर व्यक्ति बेईमान बेईमानी करता है तो उसको रोका जा सके। सो, जितने भी अदर रीज़न हैं वो सारे भी इसमें इंक्लूड होंगे और अगर आपका केस भी इनसफिशिएंट फंड्स के अलावा इन तीनों केसेस में आता है, स्टॉप पेमेंट, अकाउंट क्लोज या फिर साइन मिसमैच के केस में आता है, तो आप भी उसके व्यक्ति के खिलाफ उसको नोटिस सेंड करके उसके खिलाफ कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। अगर आपको ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी हो, सजेशमेंट बढ़िया लगी हो, इस वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट बॉक्स में अगर कोई क्वेश्चन है वो मेरे से ज़रूर पूछें और साथ ही साथ मेरे से बात करना चाहते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपॉइंटमेंट का लिंक।
लीगल एजुकेशन और नॉलेज लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ आपके पास उसकी नोटिफिकेशन आ जाए और आप उस वीडियो को देख सको।